Hello students, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community और आज आप सभी स्टूडेंट्स के लिए मैं लेके आया हूं हमारी लॉ सिंप्लीफाइड सीरीज का एक और वीडियो लेक्चर। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम चर्चा करेंगे CrPC के एक बड़े ही इंपॉर्टेंट प्रोविजन, या मैं ये कह सकता हूं एक बड़े ही इंपॉर्टेंट चैप्टर के बारे में जो कि डील करता है ट्रायल्स को। और आज हम स्पेसिफिकली डील करने वाले हैं सेशंस ट्रायल के बारे में, जो कि दिया हुआ है सेक्शन 225 से 237 तक। अब आज के इस वीडियो का सबसे बड़ा हाईलाइट आपके लिए यह है कि आज हम आपको सेशंस ट्रायल केवल एक वीडियो में मुश्किल से पांच मिनट के अंदर एक्सप्लेन कर देंगे। आज मैं आपको कोई भी बेयर एक्ट या सेक्शंस को रीड करके समझाने नहीं वाला हूं कि सेशंस ट्रायल क्या होता है। आज हम केवल एक चार्ट को ड्रॉ करेंगे जो कि आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगा और उस चार्ट के बेस में आपके दिमाग में ट्रायल का और सेशंस ट्रायल का दोनों का कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर हो जाएगा। तो आज के इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं जिसमें आज हम चर्चा करने वाले हैं सेशंस ट्रायल के बारे में। अब सेशंस ट्रायल को शुरू कर लेने से पहले हमें यह पता होना चाहिए कि ट्रायल से पहले का प्रोसेस क्या है, जिसको हम एक बड़े ही इजी एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं। हमारे पास एग्जांपल है मर्डर का। मान लेते हैं एक ऑफेंस कमिट हुआ मर्डर का किसी भी जगह पे। अब उस जगह पे अगर मर्डर का ऑफेंस कमिट हुआ है तो वो एक कॉग्नाइजेबल ऑफेंस है, यानी कि उसके लिए हमें करनी पड़ेगी एक एफआईआर। एफआईआर होने के बाद हो सकता है पुलिस जब वो अपनी इन्वेस्टिगेशन कर रही हो तो उसको जरूरत लगे कुछ लोगों को अरेस्ट करने की। अब पुलिस जब वो अरेस्ट करेगी तो उसको लेके जाएगी मजिस्ट्रेट के पास, क्योंकि 24 घंटे के अंदर हमें पेश करना होता है मजिस्ट्रेट के पास। उस इन्वेस्टिगेशन के दौरान वो ऐसे बहुत लोगों को अरेस्ट करेगी, उनकी कस्टडी लेगी। एक महीने, दो महीने या तीन महीने, जितने का भी समय लेने के बाद पुलिस ने अपनी इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट सबमिट करी मजिस्ट्रेट को। अब पहली बार मजिस्ट्रेट के हाथ में वो फाइल आई जिसमें वो तय करेगा कि ये केस कैसे चलना है। अब मजिस्ट्रेट अपने लेवल पे इंक्वायरी करेगा, उस इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट को देखेगा, पुलिस ने जो चार्जेस लगाए हैं उनको जज करेगा और उनको जज करने के बेस पे वो केस को कमिट करता है, यानी कि ये केस किसके द्वारा ट्राइबल है। अगर उस केस में सजा बनती है मौत की, यानी कि अगर उसको डेथ पेनल्टी या लाइफ इंप्रिजनमेंट हो सकती है, तो ये केवल दो ही जजेस दे सकते हैं, एक एडिशनल सेशंस कोर्ट का जज और एक हमारा सेशंस जज। तो अगर यही दो दे, दे सकते हैं तो ये कंप्लाई करते हैं सेशंस कोर्ट में, तो वो जो केस है वो भेज देगा सेशंस कोर्ट में। तो ये मजिस्ट्रेट का प्रोसेस है। तो जब मजिस्ट्रेट ने इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट को देखा और उसको भेजा सेशंस कोर्ट में, तो उस ट्रायल के बारे में यहां पे चर्चा हुई है। ट्रायल हमारे मेनली CrPC में चार तरीके के दिए हुए हैं, sessions trial, warrant trial, summon trial और समरी ट्रायल। हम बात करने जा रहे हैं सबसे मेन ट्रायल के बारे में जो कि है सेशंस ट्रायल, जो कि बहुत ही आसान है समझने में और अभी हम इस वीडियो के माध्यम से इसको समझ जाएंगे। तो हमें पहले का प्रोसेस पता होना चाहिए कि एफआईआर के बाद से लेकर ट्रायल शुरू कैसे होता है। अब ट्रायल शुरू कब होता है इस बारे में भी थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। जब मजिस्ट्रेट पुलिस के इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट के बेस में अपने चार्जेस को फ्रेम करना शुरू करे, यानी कि वो खुद से अपने चार्ज बनाएगा कि इन चार्जेस के बेस पे मेरा ये ट्रायल, यानी कि ट्रायल किस लिए है, ट्रायल इसलिए कि आखिरी में जजमेंट आ जाए। तो वो ट्रायल चलाने के लिए जब वो अपने चार्जेस को फ्रेम करेगा उस समय से ट्रायल की शुरुआत मानी जाती है। यानी कि चार्ज शुरू होने से पहले एक मजिस्ट्रेट इंक्वायरी करता है और चार्ज बन जाने के बाद एक प्रोसीडिंग में ट्रायल शुरू हो जाता है। और आज हम इसी ट्रायल के बारे में पढ़ने वाले हैं जो कि है सेशंस ट्रायल। तो वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और शुरू करते हैं समझना सेशंस ट्रायल को।
जैसा कि यहाँ बड़ा बड़ा लिखा हुआ है trial before court of sessions, जो कि हमारा दिया हुआ है 225 से 237 CrPc. कौन से चैप्टर के अंडर में आता है सर ये? तो ये आता है चैप्टर 18 के अंडर में। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं समझना कि एक्चुअल में ये फ्लो चार्ट किस बारे में बात करता है और हमें इसको समझना कैसे है। अब जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा है, हमारे पास पहला पेज है फ्लो चार्ट का और फिर ये दूसरा पेज है। अगर आप चाहें तो अपनी कॉपी में ड्रॉ कर सकते हैं और अगर आप केवल सुन के समझना चाहें तो आप केवल सुन के समझ लीजिए, आप आखिरी में उसको खुद भी बना लेंगे। चलिए भाई, सबसे पहले क्या कह रहा है, case received by committal section 209। अब यहाँ पे हमारे पास मेन एसेंस क्या है इस पूरे के पूरे चैप्टर के सेक्शंस का और वो सेक्शन नंबर कौन सा है ये भी है, तो इसीलिए मैं कह रहा हूं आपका सेशंस ट्रायल अभी खत्म हो जाएगा। अब जरा समझने की कोशिश करिए, ये हमें क्या कह रहा है कि कोई भी केस जो है कमिटल के थ्रू रिसीव हुआ हो, जैसा कि मैंने आपको बताया जब इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट आती है तो सीधे सेशंस कोर्ट के पास नहीं जाते हैं, वो किसी जूनियर लेवल के मजिस्ट्रेट के पास जाएंगे, सीजेएम, जेएमएफसी। वो क्या करेंगे, उसने चार्जेस पढ़े और बोला अच्छा मर्डर हुआ है, 302 लग गई है, अगर 302 लग गई है तो आप, मैं आपको भेज रहा हूं सेशंस कोर्ट के पास, आप वहां जाके अपना ट्रायल चलाइए। यानी कि सेक्शन नंबर 209 के बेस में ये मामला कहां पहुंचा, किसी भी सेशंस कोर्ट में। किसी भी ट्रायल की शुरुआत यहीं से हुई है और आप कभी भी सेशंस ट्रायल लिखेंगे तो शुरुआत यहां से करेंगे। अब हमारा ट्रायल शुरू हो जाता है सेक्शन 225 के बेस पे। ये क्या कह रहा है, trial to be conducted by public prosecutor. Trial to be conducted by public prosecutor का मतलब क्या है कि जब कभी भी सेशंस कोर्ट में आप पहुंचे, पहुंचते ही सबसे पहले कौन बोलेगा, जिसने केस इंस्टीट्यूट किया है, पब्लिक प्रोसिक्यूटर, क्योंकि वो किसको प्रेजेंट कर रहा है, पब्लिक प्रोसिक्यूटर उस पार्टी को प्रेजेंट कर रहा है जिसके घर पे मर्डर हुआ है, यानी कि जिसके रिश्तेदार या किसी के फैमिली मेंबर का मर्डर हुआ है। तो सबसे पहले ओपन तो वही करेगा ना बताने के लिए कि मैं क्या-क्या इंजाम इनके ऊपर लगाना चाहता हूं ताकि सामने वाला डिफेंड कर पाए। इसलिए 225 हमें यह बताता है कि पब्लिक प्रोसिक्यूटर क्या कर रहा है, केस को ओपन कर रहा है। तो हमें पता चल गया पब्लिक प्रोसिक्यूटर 225 में केस को ओपन करता है। अब जब उसने बोलना शुरू किया, उसने जाके सेशंस कोर्ट में रिक्वेस्ट करी कि सर मैं चाहता हूं ट्रायल आगे बढ़े, तो 226 यानी कि सेक्शन 226 जो कि इसका ठीक अगला सेक्शन है, उसमें क्या हो गया, केस ओपन हो गया। केस ओपन हुआ मतलब कि जो सेशंस के जज थे उन्होंने क्या किया, केस को एक्सेप्ट कर लिया कि ठीक है पब्लिक प्रोसिक्यूटर ने बोला और जो भी बोला मैं उसकी बात से सेटिस्फाइड हूं, अब मैं इस केस को ओपन करता हूं, यानी कि अब ये केस, ये मामला मेरे ही न्यायालय में चलेगा और मैं आगे की कार्रवाई बढ़ाऊंगा। ठीक है सर। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, डिस्चार्ज की, यानी कि 225 में पब्लिक प्रोसिक्यूटर ने बोला, 226 में केस शुरू हुआ, 227 में उसको डिस्चार्ज किया जा सकता है। डिस्चार्ज क्यों? मान लेते हैं कि पब्लिक प्रोसिक्यूटर ने आके कुछ बोला जो कि मजिस्ट्रेट को सुनने के बाद लगा कि ये बात सही नहीं बोली है, यानी कि ये जो बोल रहे हैं, इन्होंने जो अपने मर्डर का केस लेके आए हैं वो लेके आए हैं राम बहादुर शास्त्री के लिए, और इन्होंने जिसको खड़ा किया है वो है श्याम बहादुर शास्त्री। इसका मतलब यह है कि ये जो पर्सन जिसको ये लोग एक्यूज बना के लाए हैं ये वो नहीं है जिसके बारे में ये बात कर रहे हैं, तो मैं इस पर्सन को क्या कर रहा हूं, डिस्चार्ज कर रहा हूं। इसका मतलब क्या है कि अपने चार्जेस बनाने से पहले 227 के अंतर्गत कोई भी सेशंस कोर्ट का जज क्या कर सकता है, सामने वाले पर्सन को फ्री कर सकता है इस चार्ज से कि तुम्हारे ऊपर जो मर्डर का चार्ज लगा था, मुझे पब्लिक प्रोसिक्यूटर को सुनने के बाद लगा कि ये चार्ज सही नहीं है, इसलिए मैं तुम्हें फ्री करके छोड़ रहा हूं। अब अगर उसने उसको डिस्चार्ज नहीं किया, यानी कि जज को यह समझ में आ गया कि ये डिस्चार्ज करने वाला मामला नहीं है, ये केस सही है, तो जज क्या करेगा, अपने चार्जेस को बनाएगा, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है, सेक्शन 228।
अब जज ने क्या किया, जज ने बोला मेरे पास इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट आ गई है, मैंने पब्लिक प्रोसिक्यूटर को सुन लिया है, मैंने ये भी देख लिया कि इस पर्सन को डिस्चार्ज नहीं करना है क्योंकि ये वही पर्सन है जिसके अगेंस्ट चार्जेस बनाने हैं, तो अब मैं अपने चार्जेस बनाऊंगा, मैं 300 लगाऊंगा, 302 लगाऊंगा, यानी मर्डर के जितने भी चार्जेस बनते हैं और जो भी एडिशनल चार्जेस आईपीसी की धाराएं लगनी है उन सबको लगा लेने के बाद मैं क्या करूंगा, ये आपने मूवीज में बहुत देखा होगा, वो पूछेगा आप गिल्टी अपने आप को प्लीड करते हैं कि नहीं, यानी कि वो आपसे ये पूछ रहे हैं कि मैंने आपके अगेंस्ट मर्डर के चार्जेस लगाए हैं, अब अगर आप चाहें तो आप सामने से एक्सेप्ट कर लीजिए, ट्रायल चलाने की जरूरत नहीं है कि हां मैं ये बात मानता हूं कि मैंने मर्डर किया है। और यही हमारा अगला पॉइंट है, वो क्या है, सेक्शन 229 और सेक्शन 230, यानी कि सेक्शन 228 के सब क्लॉज 2 में जहां पे उन्होंने चार्जेस बनाए उसी का सब क्लॉज 2 में क्या लिखा हुआ है, उसी के सब क्लॉज 2 में लिखा है कि वो प्ली ऑफ गिल्ट पूछेगा, यानी कि वो आपसे ये पूछ रहा है कि आप एक्सेप्ट करते हैं कि नहीं कि आपने मर्डर किया है कि नहीं। मान लेते हैं कि आपने 229 यानी कि 229 में अगर आपने यस बोला तो आपको सीधे क्या किया जा सकता है, कन्विक्ट किया जा सकता है। कन्विक्ट का मतलब अगर आपने बोल दिया कि हाँ भाई आपने जो चार्जेस बनाए मर्डर के मैं एक्सेप्ट करता हूं कि मैं कन्विक्ट होना चाहता हूं, हाँ मेरी ही गलती थी, तो उस केस में मजिस्ट्रेट आपको क्या करेंगे या जज आपको क्या करेंगे, सीधे सीधे सजा सुना देंगे। लेकिन अगर आपने यस बोला और अगर यस ना बोल के नो बोला, दोनों ही कंडीशंस में यस में या तो सीधे कन्विक्ट हो सकते हैं या आपको सीधे ट्रायल में भी डाला जा सकता है। अब आपका पहला क्वेश्चन यहां पे आना चाहिए कि सर अगर मैंने अपनी गलती मान ली है तो ट्रायल में डालने की क्या जरूरत है। अगर जज को कभी भी ऐसा लगा कि ये जो सामने वाला पर्सन यस बोल रहा है, ये जो सजा पाना चाहता है वो सजा गलत तरीके से, यानी कि उसको किसी ने इन्फ्लुएंस किया है अपनी गिल्टी को प्लीड करने के लिए, या मान लीजिए उसने मान तो लिया कि उसने मर्डर किया है लेकिन सजा की इंटेंसिटी तय नहीं हो पा रही है, तो उसके लिए एविडेंसेस को सुनना जरूरी है। प्ली गिल्टी में ही उसका ट्रायल चलेगा, लेकिन उसको यह तय करना पड़ेगा कि सजा कितनी मिलनी है, उसके लिए सारे एविडेंसेस को रिकॉर्ड करना जरूरी है, इसलिए उसको ट्रायल में डाल सकता है। ठीक है, तो अगर उस पर्सन ने 229 के तहत बोला यस तो हम उसको सीधे कन्विक्ट कर सकते हैं या फिर हम उसको ट्रायल में प्रोसीड कर सकते हैं। और अगर उसने बोल दिया 230 यानी कि सेक्शन 230 ऑफ CrPc के अंतर्गत वो बोल सकता है नहीं मैं गिल्टी प्लीड नहीं करता हूं, तब तो जाहिर सी बात है कि ट्रायल चलना ही चलना है, क्योंकि ट्रायल किस लिए है, ट्रायल में वो दोनों पार्टीज को सुनेगा, एविडेंसेस को चेक करेगा और आखिरी में अपना जजमेंट देगा। तो यहां तक का पॉइंट हमारा क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। अब इस जगह पे उसने क्या तय किया कि भाई साहब ट्रायल चलना है, यानी कि अब हमें ट्रायल चलाने की जरूरत है। अब ट्रायल उसी दिन तो चल नहीं सकता, सेशंस कोर्ट में बहुत ज्यादा भीड़ रहती है, तो अब उस दिन अगर नहीं चल सकता तो उस केस में क्या होगा, सेक्शन नंबर 230 के अंतर्गत वो क्या करेगा, डेट फॉर प्रोसिक्यूशन एविडेंस, यानी कि जज उस दिन क्या बोलेंगे, जज बोलेंगे कि मैं एक तारीख आपको बता रहा हूं, वो सनी देओल जी का डायलॉग है ना, तारीख पे तारीख, वो इसीलिए वो चिल्लाते हैं उस सीन में। क्यों? क्योंकि जज ने यहां पे 230 में क्या किया, एक तारीख दी, उन्होंने बताया कि अगले महीने की 12 तारीख को मैं प्रोसिक्यूशन यानी कि वो साइड जिसके फैमिली में मर्डर हुआ है उसको, उसके वकील को सबसे पहले सुनना शुरू करूंगा, वो अपने केस को ओपन करेंगे और अपने एंड से सारी चीजों को बताएंगे।
और एक बार हमने उनको सुन लिया तो उसके बाद हम अगली साइड को सुनेंगे। ठीक है सर, तो हमें पता चल गया है कि प्ली ऑफ गिल्टी हुई, ट्रायल के लिए तय हो गई बात कि अब ट्रायल चलना है, और उन्होंने जज साहब ने प्रोसिक्यूशन को बोल दिया कि मैं एक तारीख बता रहा हूं, उस तारीख पे तुम आ जाना और अपने केस को बोलना शुरू कर देना, अपने एविडेंसेस को प्रेजेंट करना। ठीक है सर, अब जब ये हो गया तो 231 यानी कि 231 में क्या हुआ, एविडेंस फॉर प्रोसिक्यूशन। जिस तारीख को जज साहब ने बोला था पिछले वाले चार्ट में या पिछले वाली स्लाइड में, उस तारीख को प्रोसिक्यूशन क्या लेके आएगा, अपने एविडेंसेस, वो डॉक्यूमेंट्स के पेपर, वो गन जिससे गोली मारी गई थी, वो विटनेसेस जो वहां पे थे, वो अपने एविडेंसेस को प्रोड्यूस करेगा। उसके बाद क्या लिए जाएंगे, स्टेटमेंट लिए जाएंगे सेक्शन 313 के बेस में। अगर आप 313 को लिखना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं, चार्ट बनाने में आसान होता है, वरना आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। इस केस में क्या है, जो भी विटनेसेस आ रहे हैं उनके स्टेटमेंट किसने लिए, कोर्ट ने अपने संज्ञान में लिए। उसके बाद क्या हुआ, अब यहां पे भी एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज आती है, एक्विटल और not acquittal. अब मान लीजिए जब पहली बार प्रोसिक्यूशन को बुलाया, अभी तक एक बात ध्यान रखिएगा कि जिसने मर्डर किया है उसके तरफ के वकील को सुनने का मौका भी नहीं दिया जज ने। क्यों? क्योंकि अभी प्रोसिक्यूशन के साइड को समझ तो ले कि असल में होना है नहीं होना है। अब यहां पे क्या हुआ, इस केस में आया नो एविडेंस, यानी कि जब उन्होंने प्रोसिक्यूशन को तारीख दी और प्रोसिक्यूशन ने आके अपने सारे एविडेंसेस को प्रेजेंट किया और प्रेजेंट करने के बाद जज को ऐसा लगा कि इन्होंने जितने भी हमें एविडेंसेस दिए इसमें से कोई भी ऐसा एविडेंस नहीं है जो कि इस पर्सन की गिल्ट प्रूफ करता है, तो वो उस पर्सन के वकील को बोलने से पहले ही बोल देगा क्या, 232 के अंतर्गत एक्विटल, यानी कि आपको मैं बाइज्जत बरी करता हूं, छोड़ता हूं, क्योंकि इन्होंने जितने भी अपने एविडेंसेस दिए हैं उसमें से एक भी आपको मर्डरर साबित नहीं करता है। ये एक है। और दूसरा इसका अपॉर्चुनिटी क्या हो सकता है, not acquitted. Not acquitted का मतलब क्या है कि भाई इसका मतलब यह है कि एविडेंसेस ऐसे मिले हैं जो कि प्रूव कर सकते हैं कि इस पर्सन ने ही मर्डर किया है। तब जज क्या करेंगे, तब वो एक डेट देंगे डिफेंस एविडेंस के लिए, यानी कि 233 में, 232 में उसको एक्विट कर दिया अगर एविडेंस नहीं मिला तो, और अगर एविडेंस मिल गया तो 233 में उसके लिए क्या बोला गया, अब वो पहली बार बोलेंगे डिफेंस के वकील को, यानी कि जिस पर्सन ने मर्डर किया था उसके वकील को बोलेंगे कि आप अपने एविडेंसेस को प्रोड्यूस करना शुरू करिए। और उसके बाद जब वो अपने आर्ग्यूमेंट्स को और अपने एविडेंसेस को प्रोड्यूस कर देंगे कि क्यों वो दोषी नहीं है, तो उसके बाद होंगे आर्ग्यूमेंट्स 234 में। आर्ग्यूमेंट का मतलब क्या है कि प्रोसिक्यूशन ने अपनी साइड प्रेजेंट कर ली, जो डिफेंस था उसने अपनी साइड प्रेजेंट कर ली, आखिरी में दोनों के दोनों को अगर अपने कुछ बातें कहनी है तो इक्का दुक्का जो बातें हैं वो बोल दें। और उसके बाद क्या होगा, आखिरी में सेक्शन 235 में आएगा जजमेंट, जो कि किस बारे में बात करता है, या तो आपका एक्विटल होगा या तो आपका कन्विक्शन होगा। 235 में जजमेंट आता है। एक्विटल का मतलब क्या है कि आपको छोड़ दिया गया, दोष मुक्त हो गए, आप फ्री हो गए हैं, अब आपकी कोई भी लाइबिलिटी नहीं बनती है। और कन्विक्शन का मतलब यह है कि अब आपकी सजा हुई है, आपको सेंटेंस पास करेगा, जो भी फाइन हो, जितना भी इंप्रिजनमेंट आपको पास करना है वो पास करेगा और उसके तहत आपको कन्विक्शन काटना होगा। इसके बाद क्या कहानी खत्म हो जाती है? जी नहीं। उसके बाद hearing on question of sentence, यानी कि जो सेंटेंस पास किया गया है, जो सेंटेंस कोर्ट ने फाइनलाइज किया है, उसके ऊपर अगर सामने वाला वकील कुछ बोलना चाहता है तो वो बोल सकता है। उसके बाद फाइनली क्या होता है, सेशंस ट्रायल हमारा खत्म होता है। लेकिन इसके बाद भी हमारे पास रेमेडीज बचती हैं, रिवीजन की, अपील की, हम हायर कोर्ट में जा सकते हैं और जाके अपील फाइल कर सकते हैं। लेकिन आपके लिए जो सेशंस ट्रायल इंपॉर्टेंट था सेक्शन 225 से सेक्शन 237 तक, वो यहीं पे खत्म होता है। एंड I hope आपके दिमाग में कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया हो। अगर आपके दिमाग में कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और भी ज्यादा ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए all the very best and have a very good day. Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।